Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Aj The Lecturer. Let's start today's video. आज हम पढ़ने वाले हैं B A first year second sem के लिए पोएम जो हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखते हैं। चलिए देखते हैं। चलिए तो ये रही आज की पोएम जिसके लेखक कवि है सोहनलाल द्विवेदी जी। हम ये पूरा नहीं पढ़ेंगे because ये बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। इसमें से जो मेन पॉइंट है वही पढ़ेंगे। जैसे कि राष्ट्रकवि के रूप में प्रतिष्ठित सोहनलाल द्विवेदी का जन्म 22 फरवरी 1906 को फतेहपुर ज़िले में हुआ था और इनकी हाई हाई स्कूल तक परीक्षा इन्होंने फतेहपुर में ही प्राप्त की। उसके बाद उच्च शिक्षा के लिए वो काशी हिंदी विश्वविद्यालय चले गए थे, जहाँ पे उन्होंने एमए और एलएलबी की उपाधि प्राप्त की थी। इसके बाद द्विवेदी जी, ये एक बहुत ही मेन लाइन है जो हमें याद रखनी चाहिए, हो सकता है ये एग्जाम में वन मार्क के लिए आ सकता है। द्विवेदी जी गांधीवादी विचारधारा के पोषक थे, यानी कि जो गांधी जी का जो विचारधारा थी अधर्म पर, अहिंसा के मार्ग पे ये चलते थे और उनका जो उनकी विचारधारा थी कि वो फॉलो कर, उनके पोषक थे और इसीलिए इनकी जो कविताएँ होती थी वो राष्ट्रभक्ति की उसकी रग रग में समाई होती थी, इसीलिए इन्हें राष्ट्रकवि का सम्मान भी प्राप्त है। सन 1917 ई में इन्हें पद्मश्री से विभूषित किया गया। कानपुर विश्वविद्यालय में सन उन्नीस सौ छिहत्तर ई में उन्हें डीएलएड की प्राप्त उपाधि प्राप्त प्रदान की गई। इसके बाद उन उनतीस फरवरी सन उन्नीस सौ अट्ठासी ई को सोहनलाल जी की मृत्यु हो गई थी और इस तरह एक अमर सपूत ने हिंदी साहित्य के संसार से विदा ली थी। देखते हैं इनकी पोयम। आया वसंत। अभी ये वसंत का जो मौसम होता है वो किसको नहीं पसंद होता, सभी को पसंद होता है। तो इसीलिए कवि ने यहाँ पे बहुत ही अच्छी लाइनें लिखी हुई हैं। पहली दो पंक्तियों में कवि कहते हैं, आया वसंत आया वसंत छाई जग में शोभा अनंत, यानी कि वो बहुत ही अच्छे से कह रहे हैं कि जो वसंत है वो आ चुका है, वो समय की शुरुआत हो चुकी है और हर जगह, हर जगह यानी पूरी दुनिया में जो शोभा अनंत छाई हुई है, हरियाली सुंदरता छाई हुई है, अनंत यानी कि अनलिमिटेड। फिर तीन ये पंक्तियों में कहते हैं, सरसों खेतों में उठी फूल, बौरे आमों में उठे झूल, बेलों में फूले नए फूल। इसका मतलब है मतलब है कि सरसों का जो खेल खेत होता है उसमें जो फूल आना, फ्लावर्स आना स्टार्ट हो गए हैं। बोरे यानी कि जो आम खिलने, आम निकलने से पहले जो उसके छोटे छोटे फ्लावर्स आते हैं वो भी झूल उठे हैं और बेलों में फूल लगे हैं, यानी कि जो पेड़ पौधे हैं उनके फूल भी आना चालू हो चुके हैं। उसके बाद कहते हैं, पल में पतझड़ का हुआ अंत, आया वसंत आया वसंत। यानी कि ये सारी चीज़ें देख के आपको पता चल गया होगा कि जो वसंत का समय है, वो आ चुका है। तो इसीलिए एक पल यानी एक सेकंड में, थोड़े ही समय में जो पतझड़ यानी ऐसा मौसम जिसमें सारे पत्ते झड़ जाते हैं तो ये जो पतझड़ है उसका अंत हो चुका है, वो ख़त्म हो चुका है और अब वसंत आ गया है। लेकर सुगंध बह रहा पवन, हरियाली छाई है बन बन, सुंदरता, सुंदर लगता है घर आँगन। यानी कि सुगंध यानी खुशबू, बह रहा पवन पवन यानी हवा। दूसरी लाइन में ये बोलते हैं, जो हरियाली है वो छाई है बन बन। बन का मतलब होता है जंगल, कि पूरे ही जंगल जो मैदान है वहाँ पे हरियाली छाई हुई है। सुंदर लगता है घर आँगन, घर और आँगन यानी जो घर के द्वार के सामने जो जगह होती है उसको बोलते हैं। तो वो भी बहुत सुंदर यानी बहुत ही अच्छा लग रहा है। है आज मधुर सब दिग दिगत, दिग दिगत यानी कि दिशा, हर एक दिशा में मधुर यानी मिठास है, एक अलग सा ही अपनापन लग रहा है। आया वसंत आया वसंत। भौरे गाते हैं नया गान, कोकिला छेड़ती कुहू तान, है सब जीवों के सुखी प्राण। इसमें भौरे जो फ्लावर्स के ऊपर जो इंसेक्ट्स होते हैं जो घूमते हैं ब्लैकिश कलर के या अलग कलर के भी होते हैं, उसको बोलते हैं भौरे। तो वो जो भौरे हैं वो गाना गा रहे हैं, नया गान। नया गान क्यों? क्योंकि अभी भी वसंत आया है तो वो उन्होंने अपने गाने स्टार्ट किए हैं। और कोकिला जो है वो तान छेड़ती है, नहीं वो उसने भी गाना स्वर, तान का मतलब होता है स्वर, उसने भी गाना स्टार्ट कर दिया है। है सब जीवो, जीवो यानी जो लिविंग थिंग्स होती हैं, सभी जो नॉन सॉरी लिविंग थिंग्स हैं उनके प्राण यानी कि उनकी जान, उनका जो जीवन में है वो बहुत ही सुखी यानी हैप्पी हो गया है अब। इस सुख का हो अब ना अंत, अब नहीं अंत, घर घर में छाए नित आनंद। तो लास्ट की लाइनों में कवि कहते हैं कि ये जो सुख है, जो ये हैप्पीनेस है, जो ये इन्वायरमेंट है, ऐसा हो कि उसका कभी अंत यानी कि उसका कभी एंड ना हो, वो कभी ख़त्म ना हो। घर घर में छाए नित, नित यानी हमेशा, वसंत यानी वसंत का मौसम जिससे पूरा जो वातावरण होता है वो हरियाली हो जाती है, जिससे हमें बहुत ही खुशी मिलती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। गाइस कमेंट कीजिए कि आपको वीडियो पसंद आया कि नहीं, और आपको अगर और भी किसी पोयम या कथा दर्पण की एक्सप्लेनेशन वीडियो चाहिए तो मैं ट्राई करूँगी कि मैं as soon as possible I can upload it. Thank you, bye bye, welcome.